Students, welcome to my YouTube channel. And आज हम करेंगे कक्षा 10 की गणित की वर्कशीट नंबर 34, जो आपकी आज की ही वर्कशीट है 21 September की। इसके अंदर हम कुछ क्वेश्चंस करने वाले हैं जिसके अंदर हम 30 डिग्री, 45 डिग्री और 60 डिग्री जो है वो हमें एंगल दिए होंगे और हमने उनको सॉल्व करना है। तो सबसे पहले आप इसको याद करके इस टेबल को पूरा कर लें। जो साइन कॉस 60 डिग्री है वो आएगा आपका one by two, tan forty five degree होता है 1 और ये आपका टेन सिक्सटी डिग्री होगा अंडर रूट थ्री। ठीक है, तो ये आप इसको पहले पूरा कर लें। उसके बाद में बात करते हैं उदाहरण वन की। मान ज्ञात कीजिए, नीचे आपको कुछ दिया हुआ है that is sine sixty degree गुणा cos thirty degree plus sine तीस डिग्री गुणा कॉस साठ डिग्री। तो आपने यहाँ से तीस डिग्री और साठ डिग्री की जो है वो मान यहाँ पे डाल देना है और उसको सॉल्व करोगे तो आपके पास उत्तर आएगा एक। ठीक है, कुछ नहीं करना, बस जो वैल्यूज़ दी हैं पुट करनी है। उदाहरण नंबर दो में आपको एक त्रिभुज दिया हुआ है जिसका बी जो है वो एक समकोण है, नब्बे डिग्री पे है। ए बी आपको पाँच सेंटीमीटर दी है, आपने ए सी और बी सी निकालनी है। तो यहाँ पे आप वही फार्मूला यूज़ करोगे, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले। आपको परपेंडिकुलर दिया हुआ है, ठीक है, तो सबसे पहले टेन निकाल लो। परपेंडिकुलर अपॉन बेस होता है, यानी कि A B upon B C that is equals to tan C. और सी कितना दिया हुआ है, थर्टी डिग्री, और ए बी कितना दिया है, फाइव। तो five by B C is equals to tan thirty degree. Tan thirty degree कितना है, one by under root three. Put किया तो बी सी हमारे पास आ गया फाइव अंडर रूट थ्री। उसके बाद में साइन सी निकाल लो, perpendicular upon hypotenuse, A B upon A C. A B हमें पाँच दिया है, ए सी हमने निकालना है, और साइन थर्टी डिग्री होता है एक बटा दो, तो ए सी आ गया हमारा दस सेंटीमीटर। ठीक है, उसके बाद में उदाहरण नंबर तीन है, आपको टेन ए प्लस बी दिया हुआ है अंडर रूट थ्री, यानी कि तीन का वर्गमूल, और टेन ए माइनस बी दिया हुआ है आपको एक बटा तीन का वर्गमूल। और जो आपका ए प्लस बी है ना वो कहाँ से कहाँ तक जाता है, ज़ीरो डिग्री से बड़ा है और नब्बे डिग्री से छोटा है, ठीक है, या उसके बराबर है। हमने ए और बी निकालने हैं, कुछ नहीं करना। ये देखो, ये tan A plus B under root three के बराबर है और यहाँ पे हमने निकाला था अंडर रूट थ्री, तो टेबल में से अंडर रूट थ्री कौन है, टेन साठ डिग्री ना, तो इस अंडर रूट थ्री की जगह पे हमने टेन साठ डिग्री रख दिया, तो इस वाले टेन से ये वाला टेन खत्म हो गया, ए प्लस बी आ गया साठ डिग्री के बराबर। वैसे ही आप क्या करोगे, ए माइनस बी वाले के साथ करोगे, एक बटा अंडर रूट तीन कौन है, टेन तीस डिग्री, तो एक बटा अंडर रूट तीन की जगह पे टेन तीस डिग्री हमने रख दिया, तो ए माइनस बी किसके बराबर हो गया, तीस डिग्री के, तो ए पैंतालीस डिग्री और बी कितना हो गया, पंद्रह डिग्री। आपने इस वाली को और इस वाली को दोनों को जोड़ देना है, जोड़ोगे तो आपके पास ए की वैल्यू आ जाएगी पैंतालीस डिग्री, वो ए की वैल्यू इसके अंदर भर दो, ठीक है, तो पैंतालीस प्लस बी किसके बराबर हो गया, साठ के, तो बी कितना आ जाएगा, साठ माइनस पैंतालीस, उधर जाके पैंतालीस माइनस का हो जाएगा, यानी कि पंद्रह डिग्री। ठीक है, उसके बाद में बात करते हैं उदाहरण नंबर चार की। मान ज्ञात कीजिए, आपको साइन तीस डिग्री प्लस टेन पैंतालीस डिग्री माइनस कोसिकेंट साठ डिग्री बटा सीकेंट तीस डिग्री प्लस कोसिकेंट साठ डिग्री प्लस कॉट पैंतालीस डिग्री दी है। कुछ नहीं करना, वैल्यूज पुट करनी है, उसको जितना सॉल्व होता है कर लो, ठीक है। अपने टेबल अपने पास रख लेना और उसमें से देख के जो भी आपको यहाँ पे दिया उसकी वैल्यूज पुट कर लो, आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं पांचवें की। सही विकल्प चुनिए और अपने विकल्प की पुष्टि कीजिए। टू टेन थर्टी डिग्री तीस डिग्री बटा एक माइनस टेन का वर्ग तीस डिग्री, ठीक है। आपने बताना है कि इन तीनों चारों में से कौन सा आपका ऑप्शन है, आपने इसके अंदर वैल्यू रख देनी है। टेन तीस डिग्री कितना होता है, एक बटा अंडर रूट तीन, और टेन स्क्वायर तीस डिग्री क्या होगा, एक बटा अंडर रूट तीन, यानी कि एक बटा तीन के जो वर्गमूल है उसका वर्ग कर दो, तो ये वर्ग से वर्गमूल खत्म हो गया, तो वो क्या बन गया, एक बटा तीन, ठीक है। तो यहाँ से आपने इसको रख दिया तो आपका उत्तर बनेगा अंडर रूट तीन, और अंडर रूट तीन कहाँ पे होता है, टेन साठ डिग्री पे होता है, ठीक है। सो ये हो गया हमारा उदाहरण नंबर पाँच। इसके बाद में इसके चार क्वेश्चंस हैं, उनको डिस्कस कर लेते हैं। तो चलते हैं सॉल्यूशंस पे। क्वेश्चन नंबर वन दिया हुआ है, देखिए, यदि साइन ए माइनस बी एक बटा दो है और कॉस ए प्लस बी एक बटा दो है, आपका ए प्लस बी जीरो से लेकर नब्बे डिग्री के बीच में है और ए जो है वो बड़ा है बी से, तो आपने ए और बी का जो मान है वो ज्ञात करना है। तो सबसे पहले हमें साइन ए माइनस बी एक बटा दो दिया हुआ है, तो एक बटा दो कब होता है, साइन तीस डिग्री पे होता है, तो इस एक बटा दो की जगह पे हमने लिख दिया साइन तीस डिग्री। तो अब इधर वाले साइन से ये वाला साइन खत्म हो गया, ए माइनस बी किसके बराबर आ गया, तीस डिग्री के। वैसे ही कॉस ए प्लस बी हमें एक बटा दो दिया है, एक बटा दो कॉस कब होता है, साठ डिग्री पे, तो हमने एक बटा दो की जगह पे लिख दिया कॉस साठ डिग्री, इस वाले कॉस से ये खत्म हुआ, ए प्लस बी हमारे पास आ गया साठ डिग्री। अब हम क्या करेंगे, एक नंबर और दो नंबर समीकरण को जोड़ देते हैं और इनके जोड़ने पर हमें क्या मिलेगा, A minus B plus A plus B क्या हो गया, तीस डिग्री प्लस साठ डिग्री। तो यहाँ से बी और बी तो खत्म हो गए क्योंकि माइनस माइनस के हैं, और यहाँ पे ए प्लस ए, ए को ए में जोड़ोगे दो ए बन गया, और तीस प्लस साठ, तीस में साठ जोड़े कितने हो गए नब्बे, तो नब्बे बटा दो, तो ए कितना आ गया पैंतालीस डिग्री। अब ये ए पैंतालीस जो आया वो इसके अंदर रख दो, चाहे आप ऊपर वाली में रख दो, ठीक है। जैसे आप इसके अंदर रखोगे ऊपर वाली में ए माइनस बी कितना दिया हुआ है तीस डिग्री, ए पैंतालीस डिग्री माइनस बी तीस डिग्री आ गया, तो बी कितना आ गया पैंतालीस माइनस तीस यानी कि पंद्रह, तो ए कितना है पैंतालीस डिग्री, बी कितना है तीस डिग्री, ठीक है, बी कितना आया तीस डिग्री, तो ए बड़ा है ना, ठीक है, तो ए और बी यहाँ से हमारे आ गए। उसके बाद में बात करते हैं मान ज्ञात कीजिए, कॉस पैंतालीस डिग्री बटा सीकेंट तीस डिग्री प्लस कोसिकेंट तीस डिग्री, हमें ये दिया हुआ है। हमें पता है कॉस पैंतालीस डिग्री होता है एक बटा दो का वर्गमूल, सीकेंट तीस डिग्री होता है दो बटा तीन का वर्गमूल और कोसिकेंट तीस डिग्री होता है दो। तो उपरोक्त समीकरण एक में अगर हम ये डाल देते हैं तो हमारे पास क्या बनेगा, एक बटा दो का वर्गमूल गुणा एक बटा कितना, दो अंडर रूट तीन प्लस दो बटा एक, तो यहाँ से एक बटा दो गुणा क्या बन गया, दो। अब इसका क्या लोगे आप, एलसीएम, एलसीएम ले लोगे, एलसीएम लेके इसको सॉल्व करोगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, इस वाले टू के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा कौन, अंडर रूट थ्री, यानी कि वर्गमूल थ्री, ठीक है। अब यहाँ पे इसको सॉल्व करेंगे तो ये क्या करेगा, ये ऊपर चला जाएगा, ठीक है, वर्गमूल तीन गुणा एक ऊपर चला गया, बाकी एज इट इज़ लिख दो सेम, एक बटा दो वर्गमूल को नहीं हटाना आपने। अब तीन के वर्गमूल को एक से करोगे तो वर्गमूल तीन ही आएगा, और नीचे हमारे पास है दो गुणा एक दो और दो गुणा वर्गमूल तीन, तो दो वर्गमूल तीन। अब इनको गुणा कर दो, गुणा करोगे तो ऊपर जो वर्गमूल तीन है वो एक से गुणा होगा, इन दोनों को आपस में गुणा कर दो ना, एक गुणा वर्गमूल तीन और नीचे वर्गमूल दो गुणा दो प्लस एक बटा वर्गमूल तीन आ गया, ठीक है। यहाँ से दो आपने क्या निकाल लिया, बाहर निकाल लिया, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ, ये क्या बन गया, दो वर्गमूल दो प्लस मल्टीप्लाई में गुणा में क्या एक प्लस अंडर रूट तीन, तो ये बन गया वर्गमूल तीन बटा दो वर्गमूल दो और यहाँ पे लिख दिया वर्गमूल तीन प्लस एक। अब क्या करना है, हमने इसको गुणा कर देना और इसको भाग कर देना है किससे, वर्गमूल तीन से, ठीक है। हमने क्या कर देना है, वर्गमूल तीन माइनस एक से हमने तीन माइनस एक से गुणा करना है और तीन माइनस एक से भाग करना है इसको, ठीक है। तो हमने क्या कर दिया, ऊपर भी तीन माइनस एक से गुणा कर दिया और नीचे भी तीन माइनस एक से गुणा कर दिया। अब देखो ये क्या बन गया, ये बन गया ए प्लस बी और ए माइनस बी, जिसको हम क्या लिखते हैं, A square minus B square, यानी कि वर्गमूल तीन का स्क्वायर माइनस एक का स्क्वायर। तो वर्गमूल तीन का स्क्वायर होता है तीन और माइनस एक क्या हो गया, एक, ठीक है। तो तीन माइनस एक कितना बच गया हमारे पास, दो। तीन माइनस एक कितना बचेगा हमारे पास, दो। तो यहाँ पे बचा तीन माइनस वर्गमूल तीन, ठीक है, और दो वर्गमूल दो तो बाहर पड़ा है, वर्गमूल तीन का स्क्वायर माइनस एक का स्क्वायर, तीन माइनस एक कितने हो गए, दो, और ऊपर क्या है तीन माइनस तीन का वर्गमूल। अब दो गुना दो क्या हो गए, चार। अब हमने क्या करना है, इसको गुणा करना है, ये सॉरी इंग्लिश में लिखा गया, आपने गुणा करना है न्यूमिनेटर और डिनोमिनेटर दोनों को, यानी कि ऊपर नीचे दोनों जगह पे आपने वर्गमूल दो वर्गमूल दो से गुणा कर देना है। जब आप गुणा करोगे, ठीक है, तो आपके पास क्या बनेगा, ये इसके साथ गुणा हो गया, ये इसके साथ गुणा हो गया, ठीक है, आपके पास ये बनेगा, ठीक है। वर्गमूल दो को वर्गमूल दो से करोगे दो आ गया, वर्गमूल दो को वर्ग तीन से किया तो तीन वर्गमूल दो, और तीन वर्गमूल को दो वर्गमूल से किया तो वर्गमूल छः आ गया, यहाँ तक पहुँच गए, ठीक है। अब इसको हमारा आंसर मान लेते हैं और ये हमारा आंसर आ गया, ठीक है। थोड़ा सा बड़ा है, सॉल्व करने में थोड़ी सी कॉम्प्लिकेशंस आपको आएंगी। उसके बाद में तीसरा क्वेश्चन, दो पैंतालीस डिग्री प्लस कॉस स्क्वायर तीस डिग्री माइनस साइन स्क्वायर तीस डिग्री, यानी कि साइन का वर्ग तीस डिग्री, कॉस का वर्ग तीस डिग्री और टेन पैंतालीस डिग्री दिया। तो सबसे पहले टेन पैंतालीस डिग्री कितना होता है, एक, साइन साठ डिग्री वर्गमूल तीन बटा दो और कॉस तीस डिग्री वर्गमूल तीन बटा दो। आपने ये सारे जो मान है इसके अंदर रख दिए, सॉल्व करोगे आपके पास उत्तर आएगा दो, ठीक है। उसके बाद में है क्वेश्चन नंबर चार, सही विकल्प चुनिए, ठीक है। आपको ये दिया हुआ है, ऐसा एक क्वेश्चन आपको वहाँ पे भी दिया हुआ था वर्कशीट में, हमने सही विकल्प जो है वो चुनना है। तो सबसे पहले हमने क्या किया, हमें पता है कि टेन तीस डिग्री एक बटा अंडर रूट तीन होता है, ये टेबल हमने बनाया था, ठीक है। तो सौ की जगह पे तो कर लेना, तो दो टेन तीस डिग्री प्लस बटा एक प्लस टेन तीस डिग्री का वर्ग क्या आएगा, यहाँ पे जस्ट आपने टेन तीस डिग्री की जगह पे ये रख देना है। जब ये रखोगे यहाँ, यहाँ तक पहुँच गए, नीचे आपने क्या करना है, एलसीएम लेना है, वन प्लस वन बट बाई थ्री है ना, एक बटा तीन, तो तीन एलसीएम आ गया, ये बनेगा तीन प्लस एक, तो आपका बन गया चार बटा तीन, ठीक है, चार बटा तीन बन गया। अब इसको ऊपर लेके आओगे, मल्टी गुणा, ये डिवाइड हो रहा है ना, इसका उल्टा कर दोगे चार बटा तीन का, तो ये क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई हो जाएगा, मल्टीप्लाई यानी कि गुणा हो जाएगा, तो दो गुणा तीन। अब क्या किया देखो, एक चेंज कर दिया हमने, तीन को लिख दिया तीन का वर्गमूल और गुणा तीन का वर्गमूल, तीन वर्गमूल तीन का और तीन का वर्गमूल जब हम गुणा करते हैं तो तीन ही बनता है ना, तो ऐसे हमने लिख दिया। अब इस तीन के वर्गमूल से एक ये तो गया, इस दो से ये चार गया तो दो आ गया, बचा क्या, वर्गमूल तीन बटा दो, और वर्गमूल तीन बटा दो कौन होता है, साइन साठ डिग्री, तो विकल्प ए जो है वो हमारा सही है, ठीक है। तो इसी के साथ हमारी वर्कशीट यहाँ पे ख़त्म होती है। मैं आपको दोबारा आंसर दिखा देती हूँ, ये हमारे आंसर है, ठीक है, ये रहा इसका फोर्थ का आंसर, और उसके बाद में ये रहा थर्ड का आंसर, उसके बाद ये है हमारे पास सेकंड का आधा आंसर, उसके बाद में सेकंड का नेक्स्ट पार्ट, और ये है सेकंड का बाकी, और उसके बाद मैं आपको दिखा देती हूँ क्वेश्चन नंबर वन, ये है क्वेश्चन नंबर वन का हाफ और then complete part. Okay, so इसी के साथ हमारी वर्कशीट यहाँ पे ख़त्म होती है।